नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? कितने सवाल चल रहे हैं इन दिनों आपके दिमाग में। क्या ये 2008 से ज्यादा खराब मंदी है? क्या पूरा संसार इस मंदी की चपेट में आ जाएगा? क्या और भी खराब चीजें निकल के आने वाली हैं? क्या हमारा पैसा बिल्कुल बर्बाद हो जाएगा या कोई अपॉर्चुनिटी भी हो सकती है? इन सभी सवालों का जवाब लेने के लिए इस वीडियो को आपके लिए बहुत स्पेशल बनाया मैंने। इसमें बहुत एफर्ट्स डाले हैं। मेरा इस वीडियो को बनाने के पीछे आपको डराने का कोई मकसद नहीं है, बट हाँ, स्थिति जितनी गंभीर है उसको समझना भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना हमें इसको समझना चाहिए। अगर हम इस समय इस स्थिति को नहीं समझेंगे तो हो सकता है हमारी छोटी सी जो गलती है वो बहुत भारी पड़े हमारे ऊपर, क्योंकि पैसा हम बहुत मुश्किल से कमाते हैं। जैसी हाहाकार हर तरफ मची हुई है, जैसा समय चल रहा है, जैसी सिचुएशन ग्लोबली और लोकली है, लोगों को बहुत बहुत डर आ रही है। चीजें बहुत खतरनाक है, स्थिति बहुत भयावह है। जी हाँ, हर तरफ हाहाकार का माहौल है। लोग देख रहे हैं, सुन रहे हैं मीडिया में, सोशल मीडिया पे, टेलीविजन पे कि हर तरफ क्या चल रहा है। जहां stock market गिर रही है वहीं CoronaVirus Covid ने अपना अटैक बरकरार बनाया हुआ है और उसने इस अटैक को बहुत ज्यादा बढ़ा दिया है। ऐसी कोई कंट्री नहीं है वर्ल्ड की जहां पे शायद CoronaVirus का अटैक ना हो। इटली जैसे देश में जो कहीं दिख भी नहीं रहा था, वहां पे CoronaVirus के केसेस नंबर 1 हो गए हैं। जहां चाइना इन CoronaVirus के केसेस को कंटेन करने में कामयाब हुआ है, स्टॉप करने में या लिमिट करने में कामयाब हुआ है, वहां दूसरे देश जिन्होंने इसको इग्नोर किया था वो इसकी खराब स्थिति से और ज्यादा गुजरने लगे हैं। दोस्तों चलिए इस वीडियो के माध्यम से देखने की कोशिश करते हैं कि हो क्या रहा है। क्या वाकई एक खराब समय की शुरुआत हो गई है या हम खराब समय में एंटर कर चुके हैं? मेरी आपसे गुजारिश है दोस्तों, छोटा सा डिटेल्ड वीडियो है ये, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, कुछ भी स्किप मत कीजिए, क्योंकि कोई भी एक पॉइंट आपके हाथ से बहुत जबरदस्त इंफॉर्मेशन मिस कर सकता है। चलिए समझते हैं दोस्तों, आज के वीडियो का टॉपिक है is it recession और डिप्रेशन। मैं Vipul Kaushik आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस रखें ताकि सभी इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको मिल सके। दोस्तों आज का सवाल है कि क्या खराब समय ने हमारे दरवाजे पे दस्तक दे दी है या हम ऑलरेडी खराब समय में एंटर कर चुके हैं? बहुत बड़ा सवाल है दोस्तों, बहुत ही ज्यादा बड़ा सवाल, सबके जहन में है ये सवाल। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैंने आपसे रिक्वेस्ट किया था कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस रखें ताकि सभी इंफॉर्मेशन, सभी वीडियोस आपको टाइम से मिल सके।
दोस्तों, सवाल का जवाब है जी हाँ। सवाल का जवाब आपको अच्छा नहीं लगेगा, बट हाँ, उत्तर इसका हाँ है। The answer is yes, we are already in recession. Yes, recession for a long time. काफी समय से हम रिसेशन के अंदर में हैं। जो दोस्त मुझसे जुड़े हुए हैं, जो लोग मेरे चैनल पर जुड़े हुए हैं, वहां मैंने 3 महीने पहले ही ये इंफॉर्मेशन पास ऑन की थी कि निफ्टी कहां तक हाई बना सकती है, कहां से बाजार से निकल जाना चाहिए। जिन लोगों को प्रूफ चाहिए वो वीडियोस हमारे चैनल पर पूरी अवेलेबल है, उन वीडियोस को जरूर जाके देखें, जहां पूरी एडवाइस दी गई थी कि प्लीज मार्केट से बाहर हो जाइए, कुछ गड़बड़ होने वाली है। दोस्तों, क्या एक डिप्रेशन दिखाई दे रहा है, वो भी बहुत ही बेहद खराब। दोस्तों, क्या ये सिर्फ और सिर्फ CoronaVirus है या कुछ और भी खिचड़ी पक रही है, ये समझने वाली बात है। अगर हम इस वीडियो को अंत तक देखेंगे तो हमें इसका पूरा जो निचोड़ है वो समझ में आएगा कि इसके पीछे क्या चल रहा है, इस बर्बादी, इस त्रासदी के पीछे क्या है। समझने की कोशिश करते हैं कि इन दिनों में जो न्यूज ग्लोबली आ रही है, ये वीडियो दोस्तों लोकल और ग्लोबल व्यूअर्स के लिए है। This is applicable for all the viewers who are into stock market and across the world. Despite the Fed pumping trillions of dollars into the stock market this week, it is a still bad mess. इतना सारा पैसा फेड ने डाला है, उसके बाद भी स्थिति कंट्रोल बिल्कुल भी नहीं हो रही है। US markets have led the world stock markets to touch the bottoms. जी हाँ, डाउ जोन्स, अगर नैस्डैक को देखा जाए, यूएस मार्केट्स को पूरा देश नहीं पूरा वर्ल्ड फॉलो करता है। और जितनी खराब स्थिति डाउ जोन्स की है, यूएस स्टॉक मार्केट्स की है, उसने पूरे वर्ल्ड को अपनी चपेट में ले लिया है। डाउ जोन्स तो एक एक दिन में कितनी बार, 2 से ज्यादा बार 10-10% का क्रैश तक हुआ है, लोअर सर्किट तक मार्केट में लगे। वही हाल निफ्टी में भी देखने को मिला है, वो भी एक दिन में 10 से 12% गिरा है। आइए देख लेते हैं कि कौन कौन से इंडाइसेस हैं जिनकी हालत कैसी चल रही है। Dow Jones has crashed from 29,543 to a level of 19,985, 32.36%। Nifty 50 Indian index crash किया 12,419 से 8,299, 33%। Nikkei Japan 34%, London 36.67%, Paris 40.56%, Shenzhen 28%, Taiwan 21%, Brazil 43%, the highest fall in Brazil, and BSE Sensex 30% of course. दोस्तों, ये हाल है ग्लोबल स्टॉक मार्केट्स का, जिसमें 16 ट्रिलियन से ज्यादा एक ही महीने में खराब हो गया। More than 16 trillion in less than 1 month, markets have lost it. Is it just the beginning of the thought जो आपके दिमाग में आ रही है? क्या ये अक्टूबर 1929 1929 the great depression की सुगबुगाहट आपको दिखाई दे रही है? क्या वो दस्तक आपके दिमाग में दिमाग दे रही है? क्या आपको लग रहा है कि GREAT DEPRESSION 1929 रिपीट होगा? चलिए देखते हैं, बढ़ते हैं वीडियो में आगे, समझने की कोशिश करते हैं। Stock market is down more than 30% already and it is officially a crash globally. मैं ग्लोबल बात कर रहा हूं, globally it's a crash.
लोग चीजें खरीद नहीं रहे हैं, बेच नहीं रहे हैं, ग्लोबल शटडाउन देखने को मिल रहे हैं। जगह जगह से न्यूज ये आ रही है कि ये बंद कर दिया, वो बंद कर दिया, गवर्नमेंट बहुत सारा पैसा बाजार में डाल रही है, उसके बाद भी इतने ट्रिलियंस मार्केट में डालने के बाद भी बाजार सिर्फ एक छोटे से छोटे समय के लिए रिकवरी दे सकता है, बट बाजार की हालत बहुत ज्यादा गंभीर है। A full blown banking crisis is emerging. Mind my words guys, full blown banking crisis is emerging. अभी कुछ भी नहीं आया है, सामने आएगा पूरे वर्ल्ड से, पूरे वर्ल्ड के बैंक, चाहे वो यूरोप हो, चाहे वो अमेरिका हो, चाहे वो एशिया हो, चाहे कोई भी कंट्रीज हो, हर कंट्री से कोई ना कोई बैंक डिफॉल्ट कर रहा है। अगर आप न्यूज को देखेंगे, डेटा को देखेंगे, तो आपको समझ में आएगा कि बहुत ही भयावह स्थिति है। कितने सारे बैंक्स यूरोप में और पूरे क्रॉस the world खराब हो रहे हैं और ये सभी बैंक्स आपस में इंटररिलेटेड हैं। खराब स्थिति ये है, ये आपस में इंटररिलेटेड है कि अगर एक बैंक डूबेगा या एक बैंक खराब होगा तो बाकी सभी बैंक्स को ले डूबेगा। कुछ प्रमुख नाम है Deutsche Bank, HSBC, Yes Bank, India में देखा ही आपने पंजाब नेशनल बैंक की क्या हालत हुई, दीवान हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड की क्या हालत हुई, गीतांजलि जेम्स, लाखों करोड़ों रुपए ये लेके बैंक बर्बाद कर दिया पूरे वर्ल्ड को, पूरे वर्ल्ड में ये त्रासदी है। और हिंदुस्तान में तो विलफुल डिफॉल्टर्स एक अलग कम्युनिटी बन गई है। विलफुल डिफॉल्टर्स की तो लिस्ट बढ़ती जा रही है। ये वो विलफुल डिफॉल्टर्स होते हैं जिन्होंने कर्जा लिया होता है किसी न किसी बैंक से और बाद में देने की क्षमता रखते नहीं है और जाके एनसीएलटी में खड़े हो जाते हैं, which is called as National Company Law Tribunal. वहां पे आप विलफुल डिफॉल्ट कहते हैं मेरे पास पैसा नहीं है, मैं और दे नहीं सकता, तो चलो एक नेगोशिएशन करते हैं। अगर मेरे ऊपर 10,000 करोड़ का कर्जा है, मैं 2,000 करोड़ दे सकता हूं, कोई लेना चाहे तो बताइए। मतलब जिस बैंक ने 10,000 करोड़ का कर्जा किसी कंपनी को दिया और अब वो 2,000 करोड़ में सेटल हो रही है, तो बैंक का मोटा मोटा 8,000 करोड़ का नुकसान है। चलिए देखते हैं, एक बैंक है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। खाली एक बैंक को कोट कर रहा हूं इस वीडियो में क्योंकि ऐसे बैंक्स की लिस्ट भी बहुत लंबी है और मैं सिर्फ इंडियन बैंक की बात कर रहा हूं, वर्ल्ड में भी ऐसा हो रहा होगा। देखने की कोशिश कीजिए। वीडियोकॉन इंडस्ट्रीज कितनी नामी गिरामी कंपनी, 29,000 करोड़ रुपए का कर्जा एसबीआई से डूब गया। जेपी इंफ्राटेक 22,000 करोड़ का कर्जा डूब गया। आईवीआरसीएल 10,700 करोड़, रुचि सोया 4,513 करोड़, उत्तम गालवा स्टील 4150 करोड़, सोमा एंटरप्राइज 1,895 करोड़। दोस्तों लिस्ट बहुत लंबी है। बल्लारपुर इंडस्ट्रीज 6,000 करोड़, आलोक इंडस्ट्रीज 22,075 करोड़, लैंको 44,364 करोड़। आपको लगता है ये फिगर छोटी है? लिस्ट बहुत लंबी है दोस्तों। आइए, एसआर स्टील 37,284 करोड़, भूषण स्टील 37,248 करोड़, एमटेक 14,000, इलेक्ट्रोस्टील कास्टिंग 10,000, ABG shipyard 69,000, Jyoti structure 51 5,165। दोस्तों ये लिस्ट छोटी नहीं थी, लाखों करोड़ रुपए स्टेट बैंक से लूट लिए गए हैं। ये सिर्फ स्टेट बैंक की लिस्ट आपको दी है मैंने, और ऐसे बैंक्स की लिस्ट एंडलेस है। वो पंजाब नेशनल बैंक भी हो सकता है, बहुत सारे पीएसयू बैंक्स को ले डूबे हैं and the conditions are still pathetic, बहुत खराब स्थिति है। Banking system is next to collapse. और मैं अपने यूट्यूब वीडियो में बहुत टाइम से कहता आ रहा हूं कि जितना भी ब्लू चिप हैवी वेट है, बैंकिंग जो है वो बाजार को नीचे लेके आएगी, और यही है। Please be ready to face the chin music. अभी तो बाउंसर पड़नी स्टार्ट हुई है। Banks are not creating wealth, they are destroying wealth. Yes, this is the hard fact of the century कि banks are not creating wealth, they are actually destroying wealth. आपका हार्ड अर्न मनी, आपका दिया हुआ टैक्स का पैसा वो कॉर्पोरेट्स को दिया जा रहा है। कॉर्पोरेट्स डिफॉल्ट कर रहे हैं, will default कर रहे हैं, खड़े हो जा रहे हैं कि भाई हम दिवालिया होना चाहते हैं, हमें दिवालिया घोषित किया जाए, हमारे बस की पैसा देना है नहीं। ये पैसा है किसका? बैंक्स के पास में। जैसा यस बैंक के साथ में अभी हुआ, बहुत सारे और बैंकों के साथ हो सकता है। इंडसइंड बैंक के बारे में कितने टाइम से मैं कह रहा था, मेरी क्लासेस में मेरे स्टूडेंट्स को भी ये मैं कह रहा था कि इंडसइंड बैंक से एफआईज निकल रहे हैं, प्रमोटर अपना माल बेच रहा है, things are going bad, look at the crash, look at the crash what IndusInd bank have faced. 1600 रुपए के प्राइसेस से, 1800 के प्राइसेस से it has crash to less than 400 rupees. Very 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 big disaster. Please दोस्तों समझिए, चीजें और भयानक हो सकती हैं। ये हो क्या रहा है? This is happening only because of fancy balance sheets, window dressing. जैसा एक समय में अगर आपको याद हो, सत्यम कंप्यूटर्स के साथ में विंडो ड्रेसिंग की गई थी, फिगर्स के साथ में छेड़छाड़ की गई थी, वही फिगर्स की छेड़छाड़ आज भी हो रही है। और बैंकिंग जो किसी भी इकोनॉमी की रीढ़ की हड्डी होती है, चरमरा के गिर रही है दोस्तों। और अब हर आदमी अपने घुटनों पे आ गया है, प्रे कर रहा है कि हे भगवान, God please take this virus away. Virus के ऊपर सारा ठीकरा फोड़ा जा रहा है। हर आदमी CoronaVirus की वजह से समझ रहा है कि ये सारा टर्मोइल वायरस की वजह से, CoronaVirus Covid की वजह से। दोस्तों समझने की कोशिश कीजिए, मैं कहता आया हूं हमेशा, जब भी एफआईएस को या स्मार्ट मनी को अपना पैसा निकालना होता है, वो बाजार में न्यूज पैदा करते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि CoronaVirus exist नहीं करता, जी हाँ, CoronaVirus exist करता है, वो गंभीर है, त्रासदी है, वो ग्लोबल एक बीमारी बन गई है, पूरे विश्व में है, लोगों को परेशान कर रही है। बट लोगों का ध्यान भटकाने के लिए कि असली मुद्दा क्या है, उस मुद्दे को हटाने के लिए CoronaVirus को पूरे ग्लोबली इतना ज्यादा मार्केट किया जा रहा है कि लोगों का ध्यान ही नहीं जा रहा कि इकोनॉमी में हो क्या रहा है। कोई भी ऐसा देश नहीं है, कोई भी ऐसी कंट्री नहीं है, you name it US, you name it China, you name any country of Europe, चाहे taking it in Asia also, सभी की जीडीपी धरातल पे, सभी खराब। पीछे अगर हम अपने फाइनेंस मिनिस्टर श्रीमती निर्मला सीतारमन जी की बजट के आसपास की बात करें तो उन्होंने भी कहा कि पूरा वर्ल्ड खराब है, पूरे वर्ल्ड की जीडीपी खराब है, but we are still better, हम अंधों में काणे राजा। ऐसा नहीं होता है।
पूरे वर्ल्ड की अगर जीडीपी अलार्मिंग थी, पूरे वर्ल्ड की पी रेशो अलार्मिंग थी, पूरे वर्ल्ड की अगर मान लीजिए फाइनेंशियल्स खराब थे, तो वो एक सही समय था बाजार से एग्जिट होने का। और वही कोशिश की थी मैंने 15 जनवरी के अपने वीडियो में, जहां मैंने कहा था बाजार से सब कुछ बेच के बाहर आ जाना चाहिए, जिसके प्रूफ्स मेरे चैनल पे अवेलेबल हैं। दोस्तों, अगले क्वार्टर के नंबर आएंगे तो क्या होगा, चीजें और खराब होगी। अभी तो वो जनवरी, फरवरी, मार्च का रिजल्ट निकल के आएगा। सोचिए जब वो रिजल्ट निकल के आएगा तो चीजें खराब होंगी, एक क्वार्टर और स्लो डाउन रहेगा, कम से कम 2 से 3 क्वार्टर बेहद खराब होने वाले हैं। दोस्तों, ये स्लो डाउन नहीं, ये रिसेशन नहीं, ये डिप्रेशन की तरफ बढ़ रहे हैं। क्यों, समझने की कोशिश करते हैं। कितनी सारी कंपनीज अपने नंबर्स रिपोर्ट करेंगी, एक वायरस को, कोविड वायरस जो है उसको एक्सक्यूज की तरह लेके जाएंगे कि ये खाली इसकी वजह से हुआ, डिमांड नहीं आई, सेल्स नहीं आई, बट लोग ये भूल जाएंगे ये वायरस नहीं है, ये कोई ना कोई प्लानिंग है जिसकी वजह से पूरा ग्लोबल मेल्टडाउन हो रहा है। दोस्तों, अगर 2008 को याद करने की कोशिश करें, जब अमेरिका ने एक बैंक को सिर्फ कुछ दिन पहले, जब जनवरी 2008 में क्रैश हुआ था, कुछ दिन पहले एक खराब बैंक को $50 बिलियन का एड दिया गया था, लोन दिया गया था। उस समय बाजार गिरा था, औंधे मुंह गिरा था। दोबारा हिस्ट्री रिपीट हो रही है। यूएस में फिर से एक स्ट्रगलिंग बैंक को इस बार $500 बिलियन की एड दी गई है। पहले $50 दिया था, क्या हाल हुआ, आज $500 देने पड़ रहे हैं। रिसर्च कीजिए कौन से बैंक की बात कर रहा हूं मैं। यही स्थिति बहुत खराब है और आपको क्या लगता है आगे क्या होगा, ये सवाल आपके भी दिमाग में है और मेरे भी दिमाग में है। Let me tell you friends, depression is always planned into the economies. Depression आता नहीं है, ये प्लान किया जाता है, ये पैसे का खेल है। I could be sounding very harsh today, but ये फैक्ट है, डिप्रेशन ऐसे ही होता है। We have short memories, बहुत छोटा मेमोरी होती है, बहुत छोटी हमारी मेमोरी, हम भूल जाना पसंद करते हैं, भूल जाते हैं कि हमारे साथ पहले भी क्या हुआ है। But this bubble, I am talking about financial bubble 2020, this bubble is probably the largest in the history of mankind. सबसे बड़ा बबल होने वाला है। डॉट कॉम बबल भी कुछ नहीं था जो बबल ये बनने वाला है, because this is the financial bubble and it will take the entire financial world system down. पूरे वर्ल्ड के सिस्टम को डाउन कर दिया, क्योंकि पूरा वर्ल्ड इकोनॉमिक्स है। इकोनॉमिक्स का मतलब पैसा, अर्थव्यवस्था, अर्थ मतलब पैसा, पैसे की व्यवस्था। और जब पैसे की व्यवस्था ही चरमरा जाए तो आप सोच के देखिए किसी भी देश का, किसी भी कंट्री का ग्लोबल स्तर पे क्या होगा। So this is a very very alarming स्थिति। दोस्तों, हो क्या रहा है संसार में, पूरे वर्ल्ड में क्या हो रहा है? Travel close down, industries close down, businesses close down, public gatherings are not allowed, schools are shut down, economy is close down. हो क्या रहा है? सब कुछ धरातल पे रुक गया है, स्टैंड स्टिल हो गया है। आज कोई देश लॉकडाउन कर रहा है अपनी बाउंड्रीज को, कल कोई और करेगा। जब दोस्तों कारोबार ही नहीं होंगे, लोग यहां से वहां जाएंगे नहीं। अब तो देश के देश में लोकल फ्लाइट्स तक कैंसिल हो गई हैं।
हर स्टेट कह रही है कि मैं बाहर की स्टेट के लोगों को यहां नहीं आने दूंगा। अपनी अपनी स्टेट को बचाने में लगे हैं लोग, अपनी अपनी कंट्रीज की बाउंड्रीज को सील कर रहे हैं, स्कूल कॉलेजेस को बंद कर दिया गया है। This is a very very serious issue, this cannot be taken granted. World is in lockdown state. It is not only about India. World, I am talking about world, पूरा संसार लॉकडाउन स्टेट में है and we have not hit the peak at my dear friends. This is really disruption. जब एक ज्वालामुखी फटता है ना, वो जो डिसरप्ट करता है, ये वो ज्वालामुखी के हम ऊपर हम बैठे हुए थे, ये फट रहा है, अभी और फटना बाकी है। क्योंकि जब महीने महीने ये सब स्थिति खराब लिंगर ऑन होगी तो आपको क्या लगता है चीजें इतनी आसान होने वाली हैं? This is actually just the tip of the iceberg. अभी तो बर्फ का पिघलना बाकी है। जब बर्फ पिघलने लगेगी तो सुनामी आएगी। क्यों आएगी? It is estimated, चलिए let us come to the coronavirus figures. It is estimated that New York alone at least have 10,000 corona positives. Italy top कर रहा है, जो इटली का किसी ने नाम नहीं सुना था वो टॉप कर रहा है। इंडिया में भी केसेस have gone past 150, एक 150 से ज्यादा केसेस इंडिया में भी हो गए हैं। This is very alarming. Situation is already gone out of control on global scale. Absolutely, पूरे वैश्विक तौर पे चीजें हाथ से निकल रही हैं, कोई नहीं जानता क्या होगा। सड़कों पे पुलिस घूम रही है, जितना बड़ा कर्जा इस इकोनॉमी में आएगा उतना बड़ा बबल बनता चला जाएगा। और अभी वर्स्ट आना बाकी है, खराब स्थिति और भयावह हो सकती है। लोग CoronaVirus को भूल जाएंगे, yes, but this financial bubble will kill more people. जितना CoronaVirus नहीं मारेगा उससे ज्यादा ये फाइनेंशियल बबल मारने वाला है। क्यों? जब काम धंधे नहीं होंगे, लोग भूखे मरेंगे, लोग बेरोजगार होंगे, क्या होगा, कैसी स्थिति हो सकती है? दोस्तों, हो सकता है कि आप कहें विपुल को आज क्या हुआ, क्यों इतना डरा रहा है? जब डिप्रेशन की बातें होती हैं, रिसेशन की बातें होती है, तो इकोनॉमी में वो एक लंबे समय के लिए चलती है। चीजें खराब हैं, आपको समझना होगा, बट हाँ, आपको समझदारी ये भी देखनी होगी कि ऐसे समय पे आपको क्या करना है। दोस्तों, जानबूझ के हो सकता है CoronaVirus की दवाई ज्यादा लंबे समय के लिए पोस्टपोन की जाए। क्यों? जितना ज्यादा लोग डरेंगे उतना बड़ा व्यापार होगा, उतना बड़ा व्यापार होगा। जितने लोग खराब स्थिति में रहेंगे उतना कर्जा लोगों पे बढ़ेगा। सोचिए, इकोनॉमिक शटडाउन है, ये ग्लोबल शटडाउन है, समझना पड़ेगा। अभी CoronaVirus को लेकर अगर देखा जाए, एज ऑन 17 मार्च 7,471 मौतें हो चुकी हैं। 7,471 people have already died and this is still increasing. Thousands more will die and world will change forever. लोग हमेशा के लिए बदल जाएंगे। कोई भी सरकार के, अपने अपने सरकार के इन झूठ पे विश्वास करना बंद कर देगा। अभी लोगों को बताया गया कि नहीं, कुछ 100-200 लोग इन्फेक्टेड हैं, फिर हजारों लोग आ रहे हैं, फिर पूरे वर्ल्ड से लोग आ रहे हैं। चीजें खराब हैं, चीजें बहुत ही सेंसिटिव हैं, समय बहुत सेंसिटिव है दोस्तों। पूरा वर्ल्ड एक मेल्ट डाउन की स्थिति में है, पूरा वर्ल्ड। और ज्यादा से ज्यादा लोगों की ये समझ ही नहीं पा रहे हैं कि हमारे साथ हो क्या रहा है।
Bankruptcies, debt explosion will come. जब बैंक बर्बाद होंगे, जब बैंक दिवालिया होंगे या बैंक कहेंगे हमारे पास पैसा नहीं बचा, यस बैंक जैसे हाल होंगे, फिर उस बैंक को रेस्क्यू करने के लिए चार बैंक और निकल के आएंगे और बाद में पता लगेगा कि उन बैंक्स की भी खुद की हालत खराब है, हमारे आपके पैसे से इन बैंक्स को रेस्क्यू किया जाएगा। स्थिति और खराब होने वाली है दोस्तों, आप समझने की कोशिश कीजिए। अब तक हमने जितनी बातें की सारे डिजास्टर की बातें करी। चलिए, हमेशा रात के बाद एक सवेरा आता ही है। अब जानने की कोशिश करते हैं कि ऐसे डिजास्टर के समय पे क्या कोई हमारे सामने अपॉर्चुनिटी भी है। So let us find out the opportunity guys. It is very very important to stay in the market right now. जब समय खराब हो, आप समझने की कोशिश कीजिए, when somebody is selling there is always a buyer. It's a simple economics, it is simple simple economics. कोई बेच रहा है, किसको बेच रहा है, वो खरीदार है। When there is a seller, there is a buyer, always there is a buyer. When there is a buyer, who is that buyer? वो समझदार इंसान कौन है? वो आप और मैं क्यों नहीं हो सकते? तो इस समय जो हमें दिमाग लगाना है वो ये लगाना है कि जितने भी बिलियनर्स आज तक हुए हैं, जितने भी करोड़पति लोग हुए हैं, वो ऐसी डिप्रेशन से ही निकलते हैं, ऐसी रिसेशन के टाइम से ही पैदा हुए हैं, क्योंकि ये लोग मौके के तलाशते हैं। They are opportunistics. Huge wealth is accumulated at such time. इतना पैसा इकट्ठा किया जाता है, जिसके पास पैसा है, जिसका पैसे की ताकत है, वो माल उठाएगा, माल उठाएगा ही उठाएगा। यस, पैनिक टाइम है, घबराने की बात है, घबराने का समय है, लोगों के दिमाग में डाउट भी होगा, इसमें कोई शक नहीं है, बट ये समय बहुत लंबा नहीं रहने वाला, इसके इफेक्ट लंबे टाइम के लिए रहेंगे, फॉर श्योर बहुत लंबा रहने वाला नहीं है, but it is equally good time for learning and value investing also. अब समझ रहे मेरी बात को क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं? ये सही समय है लर्निंग और वैल्यू इन्वेस्टिंग का ऑल्सो। जो लोग बाजार को आज तक नहीं सीख पाए, तो सिर्फ बाजार को गालियां देते रहे हैं, क्रिटिसाइज करते रहे हैं, मेरी उनसे रिक्वेस्ट है प्लीज सीखिए। मैं हमेशा सीखने पे जोर देता हूं। आप हमसे सीखना चाहते हैं तो हमारी क्लासेस पूरे इंडिया में हम रन करते रहते हैं। अपनी अगर क्लासेस के बारे में इंक्वायरी जानना चाहते हैं तो हमारा नंबर जो बार बार इस स्क्रीन पर फ्लैश कर रहे हो, कॉन्टैक्ट कीजिए। अपने शहर में आपके आसपास कब क्लास होने वाली है, कैसे सीख सकते हैं, आप उनसे कॉन्टैक्ट कीजिए, आपको जानकारी मिलेगी। और हाँ दोस्तों, वैल्यू इन्वेस्टिंग करना स्टार्ट कीजिए, क्योंकि जितनी भी कंपनीज है वो अब फेयर वैल्यू पे आने वाली हैं, वो अंडर बुक वैल्यू के अंडर में आने वाली हैं। तो आपको जितनी भी पोटेंशियल इंडस्ट्री है, जितनी भी पोटेंशियल कंपनीज है, उनको फाइंड आउट करना है। आपको देखना है कौन सा शेयर था जो हजारों में बिक रहा था, अब हजारों से वो सैकड़ों में आ गया है। क्या वो अंडर बुक वैल्यू है? क्या उस इंडस्ट्री से बिलोंग करता है जिस इंडस्ट्री की डिमांड है, या वो कंपनी मार्केट मेकर है, मार्केट कैपिटलाइजेशन हाई है, मार्केट में कैसा काम करती है, उसके फंडामेंटल्स कैसे हैं, सब चीजें देखिए। अगर आपको लगता है वो कंपनी सही दाम पे या सस्ते दाम पे मिल रही है तो ये सही समय है वैल्यू इन्वेस्टिंग करने का। दोस्तों वैल्यू इन्वेस्टिंग पे दिमाग लगाइए, क्योंकि जितने भी लोग अब पैदा होंगे जो कम से कम एक दशक या दो दशक पैसे कमाएंगे, एंजॉय करेंगे, मस्ती करेंगे और वो करोड़पति बनने का जो सपना है वो अभी पूरा होने वाला है। तो इसलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, समय सही है, सीखने पे जोर दीजिए, वैल्यू इन्वेस्टिंग पे जोर दीजिए। सीखना चाहते हैं तो ये डिटेल्स आपके सामने हैं, कॉन्टेक्ट कीजिए, आपकी क्लासेस मिलेंगी आपको। And I wish you all the best, happy investing, take care, enjoy.